So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So guys, आज इस वीडियो में हम बात करेंगे NHPC, GAIL और SAIL के बारे में। साथ ही हम बात करेंगे एक ऐसे शेयर की जो यहाँ पर सिक्स एच टू वन का बोनस आपको देने वाला है। सो गाइस, यहाँ पर शुरुआत करते हैं NHPC से। NHPC में एक अच्छी न्यूज़ आ रही है। सो गाइस, यहाँ पर पहले हम देख लेते हैं इसके आज कहाँ पे इसने क्लोजिंग दी, क्या रिटर्न्स दिए। तो NHPC Limited यहाँ पर अगर देखें थर्टी नाइन पॉइंट ट्वेंटी रुपीज़ के अराउंड यहाँ पर क्लोजिंग देता हुआ आज नज़र आया। ज़ीरो पॉइंट फिफ्टी रुपीज़ के अराउंड शेयर में बढ़त रही वन पॉइंट ट्वेंटी नाइन परसेंट के हिसाब से। तो गाइज़ यहाँ पर क्या न्यूज़ है? सो यहाँ पर अगर देखें NHPC में एक अवार्ड जीता है, NHPC one best global competitive power company of India award. So guys, यहाँ पर जो power company of India award है उसे NHPC ने यहाँ पर जीत लिया है। बिल्कुल गाइस, NHPC यहाँ पर पावर सेक्टर की बेहतरीन कंपनियों में अगर नाम आए तो NHPC का नाम आएगा ही आएगा। गवर्नमेंट के महारत्न स्टॉक्स में से एक है NHPC Limited. और यहाँ पर अगर देखें टाटा पावर, अडानी पावर जैसी कंपनियों को यहाँ पर NHPC project देती है। अभी हाल ही में एक फ्लोटिंग प्रोजेक्ट यहाँ पर दिया था टाटा पावर को, अडानी पावर को भी कई सारे प्रोजेक्ट्स NHPC की ओर से मिले हैं। सो बिल्कुल गाइस, यहाँ पर शेयर शानदार है। यहाँ पर देखें तो आने वाले टाइम में बड़ी बढ़त हमें देखने को मिल सकती है। तो निचले लेवल पे अगर इन्वेस्टमेंट करना चाहो तो बिल्कुल इससे बेहतरीन शेयर नहीं मिलेगा और इससे बेहतरीन लेवल भी नहीं मिलेगा। तो कौन सा लेवल है आगे डिस्कस करूँ उससे पहले गाइस, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल the Mahajan trader को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लो। सो बात करेंगे यहाँ पर NHPC Limited के लेवल्स की। तो यहाँ पर अगर देखें तो स्टॉक में यहाँ पर दो बार रिजेक्शंस थे। इन रिजेक्शंस को झेलते हुए स्टॉक में अगर देखें यहाँ पर भी अगर एक ट्रेड लाइन बना दे तो यहाँ पर एक स्टॉक में एक ब्रेक ब्रेकआउट आपको देखने को मिलेगा और वो ब्रेकआउट मिला हमें इस पर्टिकुलर लेवल पे। स्टॉक ने जैसे ही ब्रेकआउट दिया, सस्टेन किया और सीधा लगा दिया एक जंप, फिर यहाँ से ये साइडवेज जाना स्टार्ट हो गया। और गाइस यहाँ पर अगर देखें ये जो लेवल है, ये जो लेवल है यहीं पे ये सपोर्ट लेता हुआ नज़र आया और यहीं से सपोर्ट लेके शेयर ऊपर की ओर जा सकता है। और यहाँ पर फोर्टी सिक्स रुपीज़ के राउंड के जो टारगेट्स हैं वो भी यहाँ पर इजी तरीके से अचीव कर लेगा। तो मैं ये चीज़ मैंने पहले भी कही थी कि ये इन पर्टिकुलर लेवल्स पे ये सपोर्ट लेता हुआ नज़र आ सकता है और बिल्कुल हमें वो देखने को मिला। और यहाँ से स्टॉक में एक जंप हम भी उम्मीद कर रहे हैं कि अच्छा जंप आए और यहाँ पर एक कुछ इस तरीके की ट्रेड लाइन बनाऊँ या फिर इस तरीके की एक ब्रेकआउट मिलता है तो स्टॉक में मोमेंटम पॉजिटिव ही आएगा।
हाँ, अगर देखें तो फाइव मिनट के चार्ट फ्रेम पर भी स्टॉक में अपसाइड डाउन मोमेंटम आपको देखने को मिलेंगे। स्टॉक ने यहाँ पर ऑलरेडी दो बार सपोर्ट लिया, थर्ड टाइम सपोर्ट ले रहा है, यानी यहाँ पे ऊपर की ओर जाएगा। तो गाइस यहाँ पर भी अगर देखें तो बिल्कुल अपसाइड डाउन मोमेंटम है। ब्रेकआउट अगर मिलता है तो स्टॉक में फोर्टी रुपीज़ के लेवल तक भी ये ईजी तरीके से फ्लॉट कर सकता है। और वही अगर बात करें तो स्टॉक में जो नीचे के लेवल है यहाँ पर एज ए लॉन्ग टर्म के बेसिस पे काफ़ी बड़े सपोर्ट थे, ऊपर इन लेवल से रिजेक्शंस थे, बट यहाँ पर लेवल इन स्टॉक ने इन लेवल्स को ब्रेक किया और ऊपर की ओर जा रहा है। और यहाँ पर अगर देखें तो इस पर्टिकुलर लेवल से स्टॉक भले ही नीचे आ रहा हो, बट जैसे ही इस लेवल को जब तक ये ब्रेक नहीं करता तब तक यहाँ पर एक बढ़िया उछाल नहीं देखने को मिलेगा। बट यहाँ पर इस लेवल पे जब ब्रेकआउट मिला तो ये सस्टेन कर रहा है गाइस, और यहाँ से ये बिल्कुल ऊपर की ओर जाएगा। और अभी की अगर मैं बात करूँ तो मार्केट भी कहीं ना कहीं वीक है, जिस वजह से यहाँ पर शेयर गिरता हुआ नज़र आया। तो बढ़ते हैं आगे, अब बात करेंगे steel authority of India limited. So guys steel authority of India limited की अगर बात की जाए 76.65 रुपीज़ के अराउंड शेयर यहाँ पर क्लोजिंग देता हुआ नज़र आया है। यहाँ पर रिटर्न्स की बात करें 1.95 रुपीज़ के अराउंड शेयर में एक अच्छी ग्रोथ रही, 2.61% के हिसाब से शेयर ऊपर की ओर बढ़ा है। और वही गाइस अगर आप देखोगे तो जिस तरीके से हमने कल डिस्कस किया था कि यहाँ से स्टॉक में ये जो पॉइंट है ये एक रिटेस्ट पॉइंट है और यहाँ से स्टॉक ऊपर जाने की कोशिश करेगा। और गाइस यहाँ पर बिल्कुल स्टॉक ऊपर की ओर गया भी था, तो बिल्कुल ये प्योर प्राइस एक्शन के बेसिस पे चल रहा है। बट यहाँ पर मैंने कहा भी था कि यहाँ पर कई बार स्टॉक्स में रिजेक्शंस है इस पर्टिकुलर लेवल से, तो हो सकता है स्टॉक यहाँ से भी एक रिजेक्शन बता दे और बिल्कुल हमें हल्की सी झलक देखने को यहाँ पर मिली। तो गाइज़ यहाँ पर एक ही चीज़ मैं कहूँगा कि एज ए लॉन्ग टर्म के बेसिस पे अगर आपको बाइंग की ओर जाना है तो जब तक ये एटी रुपीज़ के लेवल को ऊपर की ओर ब्रेक नहीं करता है, जब तक ये इस ट्रेड लाइन को ऊपर की ओर ब्रेक नहीं करता है, तब तक आपको बाइंग की ओर नहीं जाना है। यहाँ पर मैं पहले ही बोल चुका था कि कई सारे अपसाइड डाउन मोमेंटम्स थे, यहाँ पर rising wedge type patterns create हुए जिसमें एक हमें ब्रेक डाउन आया, तो रीटेस्ट कर सकता है या फिर अगर एटी रुपीज़ को ब्रेक करता है तो लॉन्ग टर्म में एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है। बट यहाँ पर कहीं ना कहीं लग रहा है कि इस पर्टिकुलर लेवल पे सपोर्ट ले रहा है, जैसा हमने कल डिस्कस किया था। बिल्कुल उसी पॉइंट पे इसने सपोर्ट लिया और अब जा रहा है ऊपर की ओर। बट गाइस लॉन्ग टर्म के बेसिस पे शेयर शानदार है, यहाँ पर से सपोर्ट, यहाँ पर सपोर्ट, यहाँ पर सपोर्ट और यहाँ पर यहाँ पर रिजेक्शंस भी है, साथ ही एक ब्रेकआउट भी है। स्टॉक ने रीटेस्ट करके यहाँ पर अगर देखें 300 200 तक तो ये इजी तरीके से जा सकता है। इस चीज़ का भी आपको ध्यान रखना है। अब बात करेंगे गाइस GAIL INDIA LIMITED की।
सो GAIL India limited में अगर आप देखोगे तो स्टॉक ने यहाँ पर क्लोजिंग दी है 94.30 रुपीज़ के अराउंड। यहाँ पर गैस 94.30 रुपीज़ तक ये शेयर क्लोजिंग देता हुआ नजर आया रिटर्न्स के साथ। रिटर्न कितने? दो रुपये पचहत्तर पैसे तक। और यहाँ पर परसेंटेज में देखें तो थ्री परसेंट तक की ग्रोथ आज हमें GAIL INDIA LIMITED में देखने को मिली है। और गाइज वही अब बात करें तो स्टॉक में अपसाइड डाउन मोमेंटम देखने को मिलेंगे और यहाँ से इसने इस पर्टिकुलर लेवल पे एक लिया है सपोर्ट और यहाँ से अगर सपोर्ट ले रहा है तो जो टारगेट नज़र आता है वो सीधा यहाँ पर हंड्रेड रुपीज़ के अराउंड का होगा। सो यहाँ पर मैंने कहा था कि धीरे ही धीरे ही सही बड़े शेयर बढ़ेगा और यहाँ पर बढ़ता हुआ भी नज़र आ रहा है। हाई लगाया, हाई लगाया, फिर हाई लगाया, गिरा है, फिर एक नया हाई लगा सकता है। सो गाइस इस तरीके के यहाँ पर मोमेंटम्स हमें इस शेयर में देखने को मिल रहे हैं और लॉन्ग टर्म के बेसिस पे तो पहले भी हम इसमें कई बार पॉजिटिव रह चुके हैं और अभी भी इन लेवल्स को अगर आप देखोगे तो यहाँ से स्टॉक में गिरावट आई, यहाँ से इस शेयर में सपोर्ट लिया, फिर स्टॉक ऊपर गया, फिर गिरावट के साथ नीचे, फिर सपोर्ट लेके ऊपर गया, फिर नीचे आया। तो अपसाइड डाउन मोमेंटम शेयर में है और ब्रेकआउट मिलते से ही शेयर ऊपर की ओर जा सकता है। यहाँ पर अगर देखिए वन हंड्रेड एंड टेन रुपीज़ तक ये शेयर इजी तरीके से यहाँ पर ये जो लेवल है इजी तरीके से इन लेवल्स को यहाँ पर टच करता हुआ नज़र आ सकता है। सो उससे भी ऊपर के लेवल यहाँ पर अचीव होते हुए नजर आएंगे। ये पैटर्न है जो सिमेट्रिकल टाइप पैटर्न है और यहाँ से ब्रेकआउट के बाद स्टॉक में अब वन ट्वेंटी फाइव रुपीज़ के अराउंड के लेवल या फिर वन थर्टी के लेवल भी अचीव हो जाएंगे। सो गाइस यहाँ पर अब बात करेंगे एक बोनस शेयर की जो आपको सिक्स एच टू वन का बोनस दे रहा है, यानी आपके पास अगर इसके दस शेयर हो गए तो उसके बदले आपको यहाँ पर साठ शेयर मिल जाएगा और टोटल आपके पास सत्तर शेयर हो जाएगी गाइस। और यहाँ पर कंपनी का नाम है जी एम पॉलीप्लास्ट। तो गाइस यहाँ पर जी एम पॉलीप्लास्ट लिमिटेड की बात की जाए तो यहाँ पर सिक्स एच टू वन का बोनस दे रहा है, एक शेयर के ऊपर छः शेयर फ्री। इसकी जो रिकॉर्ड डेट है वो है चार जनवरी दो हज़ार तेईस। तो चार जनवरी दो हज़ार तेईस के पहले बाय करते हो तो बिल्कुल आप बोनस के लिए एलिजिबल हो जाओगे। सो गाइस काफ़ी कुछ बातें कर चुके हैं हम इन पर्टिकुलर शेयर्स को लेकर। तो आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अगर अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना गाइस। और यहाँ पर कोई भी शेयर में इन्वेस्टमेंट करने से पहले एक बार इन शेयर्स का एनालिसिस कर लेना। Thank you.